पियारे साथी हो जैसा कि आप लोगों का कलास 11 से फर्स्ट ट्रमील का एक्जाम यानि की प्रतम सार्वडिक्पडिक्षा 2024 में होने जा रहा है तो यह वीडियो जो है आपके लिए काफी इंपोर्टेंट होने बला है क्योंकि प्यारबच्चों अभी के इस वीडियो में हम लोग होम साइंस यानि की गडिव विज्ञान का 100% ओरिजिनल पीपर लेकर के आये हैं और आप लोगों को जो है ना अब्जाक्टिव सब्जाक्टिव रूम का इंसर की इस वीडियो में बताएंगे साथ में पीडियो के रूप में इसे कई से डाउनलोड करना है यह भी शिखाएंगा तो देखिए प्यार बच्चो यह जो आपका एकजाम होगा आज हो रहा है यानिकी 31 अगस्त के दिन आपका एकजाम हो रहा है तो देखिए विश्यकूड आपका 37 रहेगा टाइम आप लोग देख सकते हो चलिए आगे बढ़ते हैं बीना देरी करते हैं लोग आगे बढ़ेंगे तो सेशन ए में देख लिजेगा इसमें जो दिया गया है इसमें एक सी लेकर करके टीज तक अब्जेक्टिव परचने आपको कि नहीं इसमें से 25 परचनों का इस जवाब देन होगा मातर 25 परचन आपको इसमें से बनाना है तो चलिए मैं आपको एक एक कुश्चन का उत्तर बताता हूं आप लोग नुट करके जाए अराम से एक्जाम हॉल में और एक्जाम दे करके आएगा तो हमें बताएगा आपका एक्जाम कैसा गया तो पाहला नुम्र कि और नेक्स्ट कुश्चन आपर देखिएगा दो नुमर कुछा जा रहा है पर इसमें बोला निम्नलिकित में से कौन एक संकर्मन रोग है तो याद रखिएगा इन में से जो संकर्मन रोग होगा एक तू जगा मरेल या दुस्रा जगा डाइड या साथ में चेचक तो राइट इनसर जो है दी नमर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आगे बरते हैं तीन मर कुश्चन की और प्राकर्तिक पड़ती रक्षा जो है न यह किसमें आती है तो याद रखिएगा राइट जो तीन का होगा ऑफशन ए हो जाएगा नुट करना जम जाद से ठीक है तो रा जाद रखिएगा चार का राइट इंसर ऑफशन मड़ी होगा यह आपको जार रखने एक तो डाइडिया के कारण साथ में अतिसार और टाइफ फाइड के कारण तो आपको नुट करना है इन में से सभी तो राइट इंसर डी बिल्कुल जो है कर डिक्ट हो जाएगा आगे लोग बढ़ते हैं पांच नमर प्रस्न आप लोगों से पूछा गया यह बुला रोग के की तानूं से के सरीर में प्रवेश करने से लेकर उत्पन होने की समय जोना समय अब्दी को क्या कहा जाता है तो आप पांच का लोट करेंगे ऑफशन भी होगा यह उद्भवन काल य यह बुला कि निम्न में से कौन भोजन को निगलने समय स्वसन मार्ग को वंद कर देता है यानि कि हम लोग जिस टाइम खाना को खाते हमारे गला के अंदर जाता है तो इस टाइम कौन सा स्वसन मार्ग वंद हो जाता है तो याद कि राइट अच्छे का ओफशन हो जाएगा तो चलिए प्यार बच्चो आपने दिखा छे नमर का राइट एंसर हो जाएगा ऑफशन दी इसके अलावे नेक्स्ट कुशन साथ नमर बोला गया यह बोला कि कुकूर खोशी फैलने का कारण क्या है तो चाह साथ नमर का आपको यार रखना है ऑफशन नमर जो एना वी होगा यानि की एर आप लोगों को वाई नूट कर लेना है साथ का ओफशन नमर बी बिल्कुल करेक्ट होगा आठ नमर कुशन है अब बच्चों को टीका क्यों लगाया जाता है तो आठ नमर का यार रखना है क्योंकि गंबीर विमारियों से बचाने के लिए गंबीर परती रोग परती रोड़क छमता विक्षित करने तो संकर्मक रोगों से वचाने के लिए तो इन में से सभी होगा आप लोगों को जो है याद कर लेना है आगे हम लोग वाट करें कुश्चन नमर 9 की तो 9 नमर आप से बुला गया घड की नालियों को नी संकर्मित किया जाता है किसके द्वारा तो याद रखेगा 9 का ओप्शन मर्शी होगा फिनाईल द्वारा ओप्शन मर्शी जो है बिल्कुल राइट हो जाएगा दस नमर कुश्चन है निमन लिखित में से कौन जोना कि टानू सोधन का भौतिक तरीका है तो आप याद रखेगा 10 का बिल्कुल करेक्ट इंसर ऑफ्शन डी होगा यानि की यह हो जाएगा इन में से कोई नहीं ऑफ्शन डी आप लोगों को को नोट कर लेना है दस नमर्ट प्रस निका ठीक है आगे बढ़ते हैं कुश्चन मर्ट ग्याड़ा कि योड यह बोला ओपी भी दी जाती है किसमें तो याद रखेगा प बारा नमर्ट पूछा गया है प्रशन बोला है टेटनास जीवान कहां पाया जाता है तो बारा का राइटेंसर ऑफ्शन डी होगा आप लोगों को जोना नोट करना है यह क्या हो जाएगा बिल्कुल बारा नमर्ट का डी यानिकी इन में से सभी एक तो गोबड में साथ में जंग लगे होए में मिट्टी में तो ऑफ्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा नोट करना है बात करें कुशन मर्ट तेरा की तो डेंगू फैलना क्या है तो तेरा का राइट अंसर हो जाएगा ऑफ्शन सी यानिकी एक तिक्षिगा दूसित जल से देंगू फैलता है वायू दूसित बायू से मच्चर के कटने से इन में से सभी हो जाएगा डी नमर आपको याद कर लेना है आगे बढ़ते हैं चोदा नमर कुश्चन पुरला गया शंकर्मन फैल सकता है किसके द्वरा तो आप चोदा का नोट करेंगे एक तो फैल हैगा अजना मल के संपर्क में आन आगे बढ़ते हैं 15 नमर कुश्चन आप पूशा गया है यह प्रशन आप से बूला जाड़ा है कि वह वत्ता यह निमनलिकित में से कौन एक गैड़ संचारी रोग है तो देखिए आप 15 का राइटेंस और ऑप्शन सी होगा नोट करना है घ्रदया घात यान की हार्ड अट करना है इन फूलू जोना इन फूलू लेंजा यानि की ऑफ्शन ए बिल्कुल राइट हो जाएगा आगे कुश्चन मर सटरा है सडीर में सडीर में रोगों से रलने की छमता को क्या कहा जाता है तो सटरा का ऑप्शन डियोगा नुट करना है रोग परतीरोदक छमता देख लीजेगा प्राइशन की आप लोगों शेकी बताइए यादि कोई बीमारी किसी गेड मानव या जानवर से होता है तो उसे क्या कहा जाता है तो आठारा का ऑप्शन नुम्र जो है ना डिनमर आपको नुट करना है यह हो जाएगा इन में से कोई ने ठीक है इन में से कोई नए बात करें चुकिस से मुक्त रहता है तो कोई भी व्यक्ति स्वहस्थ है तो रोग से क्या रहेगा दूर रहेगा तो आप्शन नमर रहे आपको आप लोगों को राइट हो जाएगा नूट कर लेना है बात करें बीस नमर कुश्चर की तो बोला बी Sीатель का किस रोग उसे बचाओ के लिए लगाया जाता है तो भी इसका option नमर हो जाएगा अभी नमर यह जाएगा तपेडिक यानि की option नमर भी जो है बिल्कुल राइट होगा तो पहरा बचो आगे में आपको एंसर और बताऊंगा उससे पहले subjective objective का पीडियाप में आपको डाउनलोड करने के लिए सिखा देता हूं ताकि आप अराम से जो है subjective का भी अंसर की लिख पाएंगे तो इसके लिए आप क्या करिए गूगल को अपयान करेंगे पहले सीखे लिए फिर जाकर के करिएगा गूगल को आपको सबसे पहले पहले आपको सब्सक्राइब करेंगे फिर थोड़ा सा उपड़ करिए गाप फरस्ट में मिठ्वन एस्टरी चंटर का ओफिशली वेपसाय की मिल जाएगा इस पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार से इंटरफिश में होगा मैं इसको डेश्टोक मोड़ चाहँ इस प्रकार से आपके फोन आपके लिए लेवन का सेशन आपको देखने को मिल जाएगा तो देखिए क्लास 11 लिखाव मिल आपको क्लिक करने के बाद इस परकार से इंटरफिश में होगा अराम से स्कॉल्डन करना नीचे चले आना है नीचा यहां पर साइंस का सेशन था थोड़ा और नीचा ना यहा टो है यहां पर होम सायंस के सामने डाउंलूड लिखा है डाउंलूड घगी कारिए क्लिक करने के बाद पी इच को जरूर रिफ्रेष कर लिजगा रिफ्रेष संहे नहीं करिए तो एंटर के आपको नीचे आना है और आब गडिको यहां उसे जॉए आप लिख तो आगे क् तो सारे question का उत्तर दीया गया है। दूस्रता का ठीसरा का उत्तर का लुट उत्तर सार्रा का उत्तर आप आहिए इहां से ताणलोड करके कहते यह किया है। और मैं आप आपको continue answer बताता हूं कि इसका मच्छरों द्वारा कौन से विमारी नहीं फैलती है तो 21 नमर का आपको यार रखना है option D और 6 और option number D आप लोगों को नुट करना है 22 नमर की निमलिकित में से कौन जो न डी फिलिस या कारलक्षन है तो आपको यार रखना है 22 का option number C हो जाएगा नोट करना है गले में जिल्ली का वरना option C बिल्कुल राइट होगा आगे बढ़ते हैं 23 नमर कुश्चन बोला जा रहा है आप लोगों से प्रश्न बोला की पागल कुट्ता के काटने से कौन से विमारी होती है तो 23 नमर का option D note करना है रेवीज का option number D जो है बिल्कुल करेक्ट होगा बात करें 24 नमर कुश्चन के तो निमलिकित में से कोन निमलिकित में से किसके लिए घर की सफाई मातपुर्न है तो 24 का option D note करना है यह हो जाएगा एक तो आपका मानसिक स्वास्ट के लिए दूसरा हो जाएगा साडरिक स्वास्ट के लिए और स्वास्ट बातावरन के लिए आप राइट एसड़ D आपको note करना इन में से सभी हो जाएगी आगे बढ़ते हैं 25 नमर कुष्ट बुला गया मानव शरीर में दस्ट की विकड़ती कि रोग में होती है तो यह रखेगा 25 का option C होगा पैस्ट यानि option C बिलकुल राइट होगा आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट कुष्ट आपके सामने 26 नमर बुला गया बुला गया कि मरेलिया रोग किस प्रकार का रोग है तो 26 का option नमर भी होगा यह प्रोटो जो आज जनित हो जाएगी option नमर भी बिलकुल जो है राइट होगा 27 नमर कुष्ट ने रोगे की लार्ज किस से रोग का प्रसार होता है तो 27 का कडेक्ट अंसर भी होगा निट करना है गल सुगा यानि की option नमर भी बिलकुल कडेक्ट होगा आगे बढ़ते हैं 28 नमर कुष्ट आप से बोला जा रहा है निमनलिकित में से कौन वाल्य अवस्था कि वीमारी रोग ठाम योग और उप्च करना है दी नमर बिलकुल जो है करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ते हैं 29 नमर कुष्टन के ओर तो यह आप से बूला जा रहा है कि निमनलिकित में से किसे कित नार्स अजना कि टानू नार्सक के रूप में जाना जाता है तो यह रखना है 29 का option D होगा एक तो जाएगा एलक कित में से क्या उम्र के साथ नहीं बदलता है तो उम्र के साथ क्या नहीं बदलेगा तो जल्कुल याद रखना है इन में से कोई नहीं तो option D आप लोगों को याद कर लेना है तो चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें एक से लेकर करके 10 तक परस्तना आपको कर निपांद परस् है तीसरा नमर है भोजन और जल द्वारा शेंकरमन कैसे फैलता है आगे देख लिजेगा चार नमर कुष्ण आप से आप पर बोला गया जल जनीटर वीमारी क्या है और पाजमा है रोग परतिरोध छमता से क्या समझते हैं आगे देखिएगा छे नमर कुष्ण बोला जा र है और आट नमर है पूलियों के क्या लक्षन है आगे बढ़ते हैं तो कुष्ण है आपर जो है नौ नमर है प्राकरतिक परतिरोध छमता क्या है इसके अलावे दस नमर है कि किसी रोगी के घर को कैसे बिस्क जो ना भी संकर्मित क्या जाता है तो यह सोट कुष्ण था दस नमर के लिए ठीक है मैं इसका वित्तर बताओं का टेंशन आपको बेलकोल नहीं लेना है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर पहली बाड़ा रहे हो हमारे चैनल पे तो ठीक है चलिए वरते आगे यहां से देखिएगा अब जो बोला अब है इसमें दीर गुत्रिया प् 15 तक परशन आपको तीन परशनों का ही जवाब देना है पांच नमर बला है तो तर पंद्रा नमर आपको यहां पर मिलने बला है तो मैं आपको एक क्यों दिखाता हूं पहला क्यों देख लिजेगा बोला गया डेंगू होने के कारण लक्ष एबं बचने के उपाय लिखे ठीक है और बारन मड़े बच्चों को विविन परकार की बीमारी से किस परकार रक्षा करने चाहिए तेर्य नमरे उस बीमारी का वर्नन गडे जिसके लिए बच्चों को बीवी सी बी सीजी काटिका लगाया जाता है आगे यहां पर देख लिजिए यहां पर कुश्यर की चौदा है यह बुला कि हाथ धोने के चरन क्या है और 15 संकर्माक रोगों को फैलने से रोकने के लिए रोकने के लिए उपाय किये जाने चाहिए तो इस प्रकार से यह सारा कुश्चन है चलो इसका कुश्चन में आप सब्जाक्टिव का एंसर की दिखाता हूं तो देख देख लिए जैसे कि उत्तर होगा फुलू खसरा जोना एन एच आई वी ड्रेप ट्रोड कोविड नाइंटी और सालो मुन साल सालमो नेला सभी संकर्माक रोगों के उधारन है कैंसर मधुमें कंजेट एस्टीव हाड फ्रेयार्व और एक जोना अल्जाइमल रोग शभी ग मैं भी रुगिए आप लोगों को उत्तर भी डाउनलोड करने के लिए सिखाऊंगा पीडियाप क्रिप में जाके लिख लेना वीडियो में लिख लेना तोर आपको मुश्किल होता है इसलिए मैं आपको शिखा जूगा चलिए यहां दोन मुन कुशन का उत्तर होगा कुछ इस रोग पैदा करने वाले वैक्ट्रिया और वाइरस मुन नाक गले और श्रसन तंट्रिस्ट में फैलते हैं वे संकर्मित व्यक्तियों के खांसने छीकने से निकलने वाली बूंदों के सीधे शंपड़क में आने या या फिर गंदे हातों पर लार या बलगम के माध्यम स भेल सकते हैं तो इस परकार से दो म्रकुष्ण का प्रवपर से उत्तर हो जाएगा बात करें लोग सात्ती्यम टम कूर्ड क्ली की तो इस इसका जो उत्तर आपको देख़ना है उत्तर हो है भोजन और पानी से होने वाली विमारी जिसे अक्सार खाग ॥शरों कार्व Napas में या पीने से होती है यह जीव जानबरो जैस और संकर्मित रोगों के मल में फैलते हैं इसके अलावे आगे बढ़ते हैं चार नमर कुछन का उत्तर देख लिएगा इसका उत्तर होगा प्यार बच्छो यह हो जाएगा आपका की जल जनित रोग बीमारियों का एक समू है जो द है जल जनित रोग भारत में होने वाली सबसे आम बीमारियों में से एक है भारत के योजना आयोग के नुसार बारत की 85% अबादी जल के अव संरचना द्वरा कवर की गई है आगे बढ़ते हैं साथ पांच नमर कुछन का उत्तर यहां पर होगा देख लिएगा ध्यान प्र यूमुनीटी कहते हैं या सरीर को भीमारियों से लड़ने की सक्ति प्रदान करता है रोग परती रोधक छमता में खान पान और जीवन सहली की वड़ी भूमिका होती है जिसका पर योग परती रोधक छमता कमजोर होता है वह अधिक विमार परते हैं तो इस प्रकार से 10 नम के लिए दो माक्स पिला था पांच कुष्ण पिला था आप देखो लॉंग कुष्ण ने स्टार्ट होता है लॉंग कुष्ण कि अगर बात करें तो इसमें हम 11 नमन का उत्तर दिये तो यहां पर देखिए आपके सामने देंगु अब देंगु बुखार से जूरी खास सरते देंगु बुखार पर देंगु बुखार मक्चर कि का नेंगु या भीमारी घंभीर फूलू जैसी होती है लिश्ण के सब से अच्छकर को मचड़ो के कश है यह उपाय अपनाना चाहिए, पहला कीट विशरका का इस्टेमाल करें, दीले डाले, लंबी, आस्टीन बाली, साथ और पैंट पाने, घर के अंदर एर कंडीशनिंग का इस्टेमाल करें, और खिरकी और दरवाजे में जाली लगाएं, साथ में सोने के लिए मचरदानी का इस इस्टेमाल करें, इसके बाद आब आजाएगा इसका लक्षन, देंगू के कार्टनी का जो लक्षन, मतलब क्या क्या लक्षन दिखता है, तो देखिए ही, कभी भी आपको 104F, यानि कि 40 degrees तक का, 40 degrees Celsius तक का तेज भुखार हो जाए, या फिर तेज सिरदर्द हो, आँखों के पीछे दर्दो, जी मिचलाना या उल्टिमा आर लगना या फिर गरंथी में सूजन होना या फिर जोडो, हड्डियो, और मान स्पेशियों में दर्दो या फिर तवचा पर लाल चमकते धब्बे हो जाए, तो आप समझ लिजेगा आपको जो है क्या हो गया, आपको हो गया आपको वीडियो में बहुत लंबा टाइम लगेगा, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, आप लोगों कुझे से सिखाड़ाओं को जोड़ाओं